नमस्कार दोस्तों इस वीडियो के अंदर complete analysis बताऊंगा Tata Motors को क्या करना चाहिए आप लोगों को क्या बेच के निकल जाएं यह इतना बड़ा 4400 करोड का लोस देखके या फिर future के perspective से hold करें और कितने दिन के लिए hold कर सकते हैं तो point यह है कि कल के दिन थोड़ी मारा मारी हो सकती है पर आपको समझना होगे कि domestic business में growth कितनी चल रही है revenue बड़ा है quarter to पिछले साल से 8000 करोड चलो कोई माईने नहीं रखता चलो पर actual जो problem आई है वो आई है margins देखे 11.4 से घटके 6.57% हो गया है यह issue कहां से आया और कब शुरू हुआ है actually मैं Indian business बहुत अच्छा चल रहा है अगर हम पिछले साल के quarter की बात करें या पिछले quarter की बात करें तो revenue loss पिछले quarter में भी सेम ही था च्वालिस सो पचास करोड का जो क्यार च्वालिस सो पंद्रा करोड है रीजन क्या था लोस का रीजन का एक ही रीजन है वो है JLR अगर आप Indian business की बात करें मैं complete analysis बता रहा हूँ को revenue domestic business से कितना है quarter में कितना increase हो है 100% के करीब करीब 18,400 करोड के करीब करीब हो गया revenue इंडियस business से और जो loss था वो 1,166 करोड था पिछले quarter में वो कम होके 819 करोड हो गया तो मतलब पिछले quarter के मकाबले 35,500 करोड का फाइदा हुआ है मतलब loss कम हो गया है business बढ़ता जा रहा है नई गाडियां आती जा रही है नई investment आती जा रही है इंडियनीज भी business में भी आ रहा है तो घाटे का कारण क्या है और क्या करना चाहिए आपको ये strategy बहुत ज़रूरी है दोस्तों वरना आपको बहुत नुकसान हो सकता है वीडियो कौन तक देखीगा और like share ज़रूर के जीगा अगर पसंद आए तो तो सब में रीजन है वो है JLR, Jaguar Land Rover chip shortage हुई थी chip shortage की वज़े से इनकी production का मोरी है production का मोरी है तो ये नुकसान में जा रही है अगर मैं 4,400 करोड की बात करूँ तो में 3500 करोड से ज़्यादा का नुकसान तो JLR का है तो JLR का नुकसान का आप कर क्या सकती है company अभी chip shortage से recover नहीं कर सकती आप देखे revenue 3.9 billion है पर tax loss pre-tax loss है वो 302 million pounds का है million pounds की बात करूँ तो pounds 185 का round होता है तो ये करीबन करीबन आपका 25, 26, 27, 27, 27 करोड करीब करीब तो अब क्या खर सकते हैं अभी कल 2-3 दिन pressure में रहेगा ये stock नजर बनाए रखेगा pressure में fail करके आप निकल सकते हैं अगर आपने बहुत पहले खरीदा था तो और lower rates पर दुबारा बाई कर सकते हैं ये ध्यान रखेगा lower rates पर इसका जो level है जहां पर ये रुख सकता है वो है 400 400 के level पर रुख सकता है ये वो है पोल्स भी कह रहे थे कि 3650 का होगा पर राट चार अजर रार so main revenue बढ़ा है बट जो main घाटा हुआ है margins बहुत कम हो गए है profitability कम होती जा रही है वो JLR business की वज़े से तो lower level पर खरीदने कोशिश केजिएगा निकलने कोशिश कीजिएगा पर long term के लिए बहुत अच्छा है अगर मैं बात करूँ तो घाटा हो सकता है जिन्होंने higher level पर खरीदा है बट lower level पर जिन्होंने खरीदा है और long term 3-4 साल का जो सोच के चल रहा है उन्हें कोई problem नहीं होने वाली है बेचिये higher level पर बेच के निकल के दुबारा lower ले है थोड़े मुश्किल रहने वाले आने वाले दो-चार दिन पर डरने की कोई बात नहीं है long term वालों को कोई डरने की बात है ही नहीं खुद की detail analysis कजिए खुद का भी पढ़िए पूरा का पूरा result पढ़िए थोड़ी बाते नहीं और खुद के financial advisor से पूछ के खुद करके research करके invest कीजिए धन्या